Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम 5th August, 2021 की न्यूज़ आर्टिकल डिस्कस करेंगे ऑफ The Indian Express. उससे पहले मैं आपको ये अपना डेली प्लानर बना बताना चाहती हूँ। आप लोग भी अपना स्केड्यूल बनाते होंगे, बट शायद आप फॉलो कर लेते होंगे पूरा पूरा, बट मुझसे मतलब बहुत सारी चीज़ें चाहते हुए भी नहीं पूरी हो पाती हैं। काफ़ी सारी चीज़ें तो ये पूरी हुई, ठीक है, सिक्स ए एम वाली सब कुछ पूरी हुई, सेवन ए एम भी, फाइव ए एम भी, एट, एट ए एम भी, बट नाइन ए एम का जो था डिसरप्शन हो गया था वीडियो मेकिंग में, तो I couldn't upload it. Then ten से टेन टू सिक्स थर्टी तक ऑफिस बिजनेस आवर्स होते हैं, तो वो उस टाइम पे फिर कुछ हो नहीं पाता, मतलब apart from the official work. फिर जो सेवन, मतलब ये जो तीन घंटे हैं, ठीक है, अभी जैसे आठ बज रहे हैं, तो इस तीन घंटे में मतलब मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता चलता था कि मैं क्या कर रही हूँ, क्योंकि मैं जनरली या फिर थोड़ा बहुत वॉक की छत पे और खेला और फिर नीचे जाके सो गए, तो यही मैं करती थी। तो अभी I will utilize these three hours of mine, ठीक है, एंड ग्यारह बजे मैं सो जाती हूँ almost. So let's get started. अभी देखते हैं क्या क्या न्यूज़ है। सबसे पहली जो न्यूज़ है वो है रवि, रवि दहिया से रिलेटेड। तो semifinal wrestler Ravi Dahiya after the semifinal win against Kazakhstan opponent, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट आज का डे था, सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है। इसके अलावा यहाँ पे अगर ब्रीफली देखें नोटिफिकेशंस में क्या क्या नोटिफिकेशंस हैं, दीपक पुनिया ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, ठीक है, हार गए थे वो यहाँ पे, सॉरी ये ओपन ही हो गया। एंड इंडिया यहाँ पे पूरी डिटेल्स है, वैसे देख लेते हैं एक बार। India men's hockey team won bronze by beating mighty Germany, ठीक है, तो फाइव फोर से बहुत ही अच्छा हमने खेला है, breaking their forty one year medal drought, है ना, तो तब से हमें, हमें एक मेडल ही नहीं मिला था हॉकी सेगमेंट में, ठीक है, तो हॉकी में जो है हमने एक मेडल जीता है फोर्टी वन ईयर्स, इकतालीस साल बाद, ठीक है, adding their twelfth hockey medal to their history. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, remarkable achievement for India and proud moment for Indians. So let's see बाकी के जो न्यूज़ हैं वो देख लेते हैं। अभी कल से मैं कुछ एक और मतलब इनिशिएटिव स्टार्ट करना चाहती हूँ, बट वो तभी मैं <laughs> बताऊँगी जब वो शुरुआत हो जाए उसकी एटलीस्ट ना। सो, क्योंकि बताने से क्या होता है, चीज़ें प्रॉपरली वो एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाती हैं, तो फिर वो ऐसे ही रह जाता है। सो लेट्स गेट ये वाली जो न्यूज़ है देख लेते हैं। Ram temple to be ready for by two thousand twenty five but devotees will be let in earlier. तो यहाँ पे क्या है, राम टेम्पल ये बोला जा रहा है कि अयोध्या में जो राम टेंपल है वो 2025 से पहले तो तैयार नहीं होगा, लेकिन दिसंबर 2023 तक क्या कर सकते हैं, जो भी डिवोटीज़ होंगे वो यहाँ पे जा सकते हैं, दर्शन कर सकते हैं, ठीक है। We are hoping to complete the main Garbhagriha sanctum sanctorum and the first floor of the temple by December 2023। तो यहाँ पे हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, आर्ट एंड कल्चर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये अपना प्लानर मैंने बताया, इसलिए बताया कि आप भी एवर नोट का यूज़ करो और क्या करो, प्लान अपना बनाओ, उसके बाद देखो कि कितने सारी चीज़ों पे आप अडर कर पा रहे हो, कितने चीज़ों पे नहीं फॉलो कर पा रहे हो, ठीक है। So Nagara architecture of Ayodhya Ram Mandir देखें तो ये होती है ना हमारी स्टाइल होते हैं, एक बेसर, बेसरा होता है या फिर बेसर स्टाइल, बेसर शैली या फिर नागर शैली बोल सकते हो, द्रविड़, ठीक है। तो ग्रैंड टेंपल जो राम जन्मभूमि अयोध्या में है वो क्या स्ट्रक्चर फॉलो करेगा, नागर स्टाइल का टेम्पल आर्किटेक्चर, ठीक है। तो Nagara style of temple architecture, <clears throat> अभी आवाज़ भी नहीं निकल रही है, तो नागरा जो स्टाइल ऑफ टेम्पल आर्किटेक्चर होगा वो नॉर्थ इंडिया में फाउंड किया जा, फाउंड है, मतलब नॉर्थ इंडिया के टेम्पल का जो स्ट्रक्चर होता है नागर शैली का होता है। And Nagara style the temple is generally constructed on upraised platform, jagati mandapas are present in form of the garbhagriha, है ना। तो यहाँ पे देख लो एक बार, ये किससे अडॉर्न होते हैं, शिखरा से। एंड टॉलेस्ट जो होता है अबव द गर्भगृह, ठीक है। Nagara style doesn't usually have elaborate boundary walls और गेटवे। यहाँ पे कोई भी वाटर टैंक नहीं होता है टेम्पल प्रीमिसेस में। यहाँ पे क्या होता है, प्रदक्षिणा पथ होता है, प्रदक्षिणा पथ से ही ये कवर होता है। और गर्भगृह जो होता है वो टॉलेस्ट स्टार के अंडर में ही होता है हमेशा, ठीक है। गर्भगृह कहाँ पे होता है, टॉलेस्ट स्टार, ये देखो ये टॉलेस्ट स्टार है ना, तो इसी के यहाँ पे क्या है, ये गर्भगृह है ना, ये दिख रहा होगा आपको गर्भगृह। और यहाँ पे बाकी ये मंडपाज हैं, ठीक है, ये मंडपाज हैं। और ये जो है आपका द्रविड़ स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर दिख रहा होगा, यहाँ पे गोपुरम होता है, ये मंडपाज होते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये गर्भगृह है, विमाना इसको बोलते हैं। So the basic form of Hindu temple की बात करें तो ये आर्किटेक्चर होते हैं, जैसे गर्भगृह, तो ठीक है, गर्भगृह को क्या बोलते हैं, एक स्मॉल रूम हो गया। ये देखो ये एक रूम साइज़ का ये दिख रहा है ना आपको, यहाँ पे जो डीटी है इनकी आ, कुछ मतलब मूर्ति हो सकती है। डेटीज़ यहाँ पे प्रिंसिपल डेटी या फिर डेटीज़ होती हैं टेम्पल में। मंडपा जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक hall at the entrance of the temple generally design to house a large number of people, है ना। ये मंडपास होते हैं, यहाँ पे बहुत सारे लोग भी बैठ सकते हैं। शिखरा जो होते हैं, शिखर क्या होते हैं, mountain like spire which can have different shape from pyramidal to curvilinear, ठीक है। तो ये है शिखराज यहाँ पे, ये आमलक होता है, आमलका, ठीक है, शिखरा के पास में। ये कुछ आजकल कुछ गड़बड़ हो जा रही है इसमें। और वाहना क्या होता है? The mount और vehicle of the main deity place generally in line of sight from garbhagriha, ठीक है। Nagara school is further sub divided into different school based on religion like Orissa, Khajuraho, Solanki. तो अलग अलग उसमें भी ये डिवाइड होते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे अभी ये जो Indian Express में ही जो फ्रंट पेज पे न्यूज़ है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ से रिलेटेड है। तो हमारा एक्सटर्नल जो state non state actors creating challenges to internal security, इससे रिलेटेड ये है जी एस थ्री का टॉपिक। सो सिंस 2019 अभी आपको पता है कि जम्मू कश्मीर में जो एडमिनिस्ट्रेशन है तो उन्होंने UAPA के अंतर्गत 2300 लोगों को अरेस्ट किया है, more than 1200 cases under the unlawful activities prevention act. And उन्नीस सौ चौवन जो लोग थे, सॉरी 954 लोग, वो पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंतर्गत बुक किए गए हैं, पीएसए, ठीक है। पीएसए जम्मू कश्मीर में ही लगता है, ठीक है, ये भी पता होना चाहिए। अभी वो जेल में है, both inside and outside J K. Unlawful activities के बारे में हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि 1961 67 में ये पास हुआ था, and law aims at effective prevention of unlawful activities association in India, and act assigns absolute power to the central government by way of which if the centre deems, ठीक है। तो ये है कि इसमें काफ़ी ज़्यादा death penalty, life imprisonment, highest punishment भी इसमें दी गई है। और यहाँ पे जो है इंडियन और फॉरेन नेशनल, ठीक है, दोनों को ही चार्ज किया जा सकता है। कहीं पे बोले कि केवल इंडियन नेशनल को ही चार्ज किया जा सकता है, तो फॉरेन नेशनल पे भी उसी तरीके से चार्जेस लगेंगे जिस तरीके से जो इंडियन लैंड में जो व्यक्ति रह रहा है उस पर, ठीक है। तो ये है। और अमेंडमेंट्स 2019 में हुए थे, ठीक है, जो इसको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिंजेंट मतलब पावर देता है। और बाकी इसके कुछ सेक्शन हैं तो ये आप देख सकते हो। उसमें टेररिस्ट एक्ट जो है उसको क्या बोला गया था, observation should not be use lightly so as to trivialise them, terrorist act is that which travels beyond the capacity of law enforcement, है ना। तो ये सब कुछ सुप्रीम कोर्ट की इसको लेके बार बार जजमेंट भी आती रहती है। बाकी के न्यूज़ हम देख लेते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये है ना, ये फ्रंट पेज पे थी, 2300 बुकड अंडर UAPA, ठीक है। तो ये देख लिया हमने, half still in jail. India join select club, club of naval powers, first indigenous aircraft carrier start sea trial. तो ये हम एक्सप्लेन सेक्शन में देखेंगे, it's a very very important topic, ठीक है, तो उसे देखेंगे अभी हम। Opposition united front Pegasus, Pegasus जो है एनएसओ इसराइल की एक फर्म है, तो उनका एक स्पाई वायर है, तो उसी से रिलेटेड है जो जिसने हमारी जो पार्लियामेंट है वहाँ पे रिकस एक मचाया हुआ है, ठीक है। तो हमारे जो मिनिस्टर है मुख्तार अब्बास नकवी, वो कह रहे हैं मच्छी बाज़ार मतलब मत बनने दो पार्लियामेंट को, ठीक है। Then और यहाँ पे इन्होंने एक चांदनी चौक में एक हवा महल लाइक स्ट्रक्चर बनाया था, लेकिन अब इसको जो यहाँ के जो दिल्ली नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है वो कह रहे हैं कि इसको डिसमेंटल करो, ये नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसमें 20 लाख का खर्चा इनका आया है, बट ये कह रहे हैं कि ठीक है हम करेंगे ऐसे। तो यहाँ पे जो बीजेपी के स्पोक पर्सन है प्रवीण शंकर कपूर, इन्होंने ये ये भी ट्रेडर है नॉर्थ दिल्ली से तो इन्होंने बोला है कि ऐसा मतलब नहीं होना चाहिए। If someone is promoting wall paintings in a different area so if someone is coming forward तो हमें क्या करना चाहिए? उसको सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है? यहाँ पे और देख लेते हैं क्या क्या है। ये मैंने उत्तराखंड से हूँ तो उत्तराखंड के बारे में जो सीएम है, उनके क्या विचार हैं, उसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लिया था कि चार धाम यात्रा जो है, वो डिफरेंट होती है कांवड़ यात्रा से, यहाँ पे कहना है इनका, है ना? क्योंकि कांवड़ यात्रा में क्या होता है, लोग एक जगह पे एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं ना? लेकिन यहाँ पे more than three crore people जैसे वहाँ पे हरिद्वार में हो गए थे, लेकिन चार धाम यात्रा में क्या होगा it is not the same हम क्या करना चाहते हैं स्मॉल स्केल में R T P C R reports के साथ जो डिवोटीज़ की R T P C R report होगी, उसके साथ उनको वहाँ पे भेजना चाहते हैं। जितना कैपेसिटी होगी होटल्स की टूरिस्ट हाउसेस की कोविड नाइन्टीन को फॉलो करते हुए जो भी उसकी गाइडलाइंस हैं, है ना? तो ये बोला गया है यहाँ पे। Jaishankar to attend Raisi swearing in ceremony today ठीक है? तो आज इन्होंने कर ली है शपथ ग्रहण समारोह, ठीक है? तो कहाँ किसका था? जो हमारे विदेश मंत्री हैं external affairs minister S Jaishankar तो वो तेहरान में विजिट गए थे। और आपको पता होगा कि जब वो रशिया जा रहे थे मॉस्को तो वहाँ पे उन्होंने एक स्टॉप ओवर भी किया था। स्टॉप ओवर मतलब कि अपने फ़्लाइट से जब बीच में जो जगह पड़ती है वहाँ पे रुक जाना, है ना, थोड़ी देर के लिए। तो वो वहाँ पे ईरान में भी गए थे और उस टाइम पे उन्होंने इनवाइट किया था फाइव टू सिक्स अगस्त तक ये यहाँ पे ही रहेंगे। और एच ई अयोतुल्ला सैयद इब्राहिम रेजी ये शपथ ले रहे हैं। और ईरान ने इनवाइट किया इंडिया को to attend the swearing in ceremony with Jaishankar met है ना, यहाँ पे ही वो मिले थे। और 115 ऑफिशियल होंगे 73 कंट्री से जो इनाग्रेशन मीटिंग को अटेंड करेंगे। अफगानिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर है Mohammad Hanif Atmar he has said that he called Jaishankar on Tuesday to discuss convening on an emergency session of the UN Security Council on Afghanistan. So सबको अपने अपने देश की है चिंता तो इसलिए वो बोल रहे हैं कि एक स्पेशल सेशन मतलब इस पर होना चाहिए अफगानिस्तान में जो अभी स्थिति है। The sorry <clears throat> the new Cold War, a new book assesses China's ambitious uh, ambitions and US responses outline a sobering new world order. तो ये एक बुक के बारे में यहाँ पे जिक्र है, प्रताप भानु मेहता का आर्टिकल है, कंट्रीब्यूटिंग एडिटर है आई के। सो एग्रेसिव एंड एक्सपेंशन मतलब यही इन्होंने इस बुक के बारे में बताया कि इस बुक में क्या लिखा हुआ है। रश दोषी की ये, ये है या रूस दोषी, आप जो पढ़ो। इन्होंने एक स्टोरी बताई है और the long game China's grand strategy to displace American order, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरीके से ये बोलते हैं कि फर्स्ट मतलब क्या कर रहा है, is to explain that China is indeed on its way to being an aggressive and expansionist power. तो यहाँ पे ये है कि वो क्या कर रहे हैं, केवल अमेरिकन ऑर्डर को डिस्प्लेस नहीं कर रहे हैं, लेकिन अपनी जो इंटरनेशनल ऑर्डर है अपने वहाँ पे खुद की एक अपनी इमेज बना रहे हैं अलग से।
दूसरी बात यह है कि second is to think about how America might respond to Chinese ambition. तो ये जो बुक है ये बेस्ड है चाइनीज़ जो डॉक्यूमेंट्स और सोर्सेज हैं उनमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मतलब डीप डाइव किया हुआ है। It may well turn out to be the one single book that distils both the Chinese approach to the world, कि किस तरीके से मतलब क्या चाइना की अप्रोच है पूरे वर्ल्ड को लेकर, and the broad contours of Sino American competition, ठीक है। तो किस तरीके से आगे चाइना अपने को देख रहा है सारे रीजन में, तो ये सब है। टू इयर्स लेटर, तो ये कश्मीर से रिलेटेड है क्योंकि Fifth August को एब्रोगेशन हुआ था आर्टिकल 370 का, तो उसी से रिलेटेड है। और ये बोल रहे हैं कि आ, जो मतलब अभी भी मतलब पूरी तरीके से वहाँ पे जो काम पीस है वो सब चीज़ें नहीं आ पाई हैं। On the ground the implementation of these momentous decision was done through unprecedented use of the hard instrument, ठीक है। तो ये हार्ड इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया गया स्टेट पावर, ये सब बोला जा रहा है ऑथर के द्वारा। और चीफ मिनिस्टर जो है including one who is sitting member of parliament, ठीक है, तो उनको भी काफ़ी टाइम तक डिटेन किया गया था और उनको पब्लिक सेफ्टी पब्लिक जो सिक्योरिटी एक्ट है, पब्लिक सेफ्टी एक्ट, तो उसके अंदर भी वो उनको अरेस्ट किया गया था। तो कुछ अभी भी they are still behind the bars. And internet services जो थी डिसरप्ट हुई थी अट्ठारह मंथ्स के लिए ऑलमोस्ट। एंड कश्मीर मीडिया के organisation were crippled, new media policy वहाँ पे आई थी, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हुई थी, ठीक है। और कोविड वार्निंग, तो ये उसी से रिलेटेड है कि कोविड के जो केसेस है वो बढ़ रहे हैं बहुत तेज़ी से, है ना। और आर जो वैल्यू है वो भी इंक्रीज़ हो रहा है बहुत सारे स्टेट्स में, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, मिजोरम, कर्नाटक, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप, पुडुचेरी। और जो 44 डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे अभी पॉजिटिविटी रेट जो है वो 10% से अबव चला गया है। हमारे जो केस लोड हैं वो स्विफ्टली मतलब वो क्या कर रहे हैं, बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। And July should week of July, in last week of July should variant rise in vigilance level, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बहुत दिल्ली में भी कोविड प्रोटोकॉल के जो थे वायलेशन देखने को मिले हैं ना, crack down on markets that violated Covid protocols, ये सब भी थे। उन्होंने फिर बंद कर दिया था ना जब लोग मास्क पहन के नहीं जा रहे थे। Wrong way to clean up, अब ये जो है प्रेम शंकर झा, ठीक है, ये कौन है, सीनियर जर्नलिस्ट एंड ऑथर है। और ये क्या बोल रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं mean subsidising effluent, there are better alternative. तो ये बोल रहे हैं कि हम ठीक है, हमने एक टारगेट सेट किया है कि हमको जो ई व्हीकल्स हैं उसको प्रमोट करना है, है ना, तो ये एक गलत तरीका है। अब जुलाई 28 को ये रिपोर्ट आई थी कि 650 जो नेक्सन्स होंगी, ठीक है, of the 8033 Nexons, Tata Motors की ये पॉपुलर मिनी एसयूवी है जो जून में सोल्ड हुई थी ईवीज, ठीक है, e vehicles that is had electricity driven engine. So ये यहाँ पे ये बोला गया है कि यहाँ पे इसको सब्सिडाइज कर दिया गया और जो ई वेरिएंट है वो अभी क्या कॉस्ट कर रहा है? Now cost only rupees two lakh more than the diesel and rupees three lakh more than the petrol variant ठीक है? और ये सिक्स्थ है डीजल वेरिएंट का even buyers who drives as little as forty kilometre a day now recovers the extra capital cost मतलब एक एक से दो साल के अंतर्गत आपको क्या मिल जाएगा? इसका कंपनसेशन भी मिल जाएगा। तो ये है है ना? इसका जो शोरूम प्राइस है वो कितना है? ई नेक्सन का रुपीज़ फोर्टीन लाख है और जो डीजल वेरिएंट है उसका एट लाख है। तो मतलब यहाँ पे छः लाख का डिफरेंस इसमें है। अब यहाँ पे बहुत सारी जो स्टेट हैं, उन्होंने क्या ऑफ़र किया प्रेजेंटली टाइम बाउंड और ये जो सब्सिडी थी वो प्रोवाइड की दिल्ली, महाराष्ट्र, गुजरात इन सारी जगहों में। और ये भी बोल रहे हैं कि मतलब इस तरीके से करने के बजाय आप कुछ और अल्टरनेटिव ढूंढ सकते हो। Startup subsidy would have been justified ठीक है? जो स्टार्टअप है वो सब्सिडी तब जस्टिफाई होती है जब क्या हो उसका कोई दूसरा अल्टरनेटिव नहीं हो कि इलेक्ट्रिसिटी को हम मतलब किस तरीके से फॉसिल फ्यूल को हम ट्रांसपोर्ट सेक्टर में ला सकते हैं ना। तो ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे एक तो अल्टरनेटिव है हमारे पास, क्या अल्टरनेटिव है? एथेनॉल और मेथेनॉल है। Whose superior quality and greater safety has made them the preferred often the only permitted fuels in major motor races since the ninety nine तो बस इनका यही कहना है यहाँ पे। देन यहाँ पे ये आर्टिकल पॉलिटिकल मतलब ज़्यादा है, ठीक है तो वो मैं डिस्कस नहीं करूँगी। Why a made in India aircraft carrier matters तो ये बोल रहे हैं कि IAC-1 क्या है, ठीक है IAC-1 है indigenous aircraft carrier one which will be called INSVikrant once it uh, bit, uh, entered services with the Indian Navy about year from now ठीक है एक साल के अंतर्गत ये इंडियन नेवी में आ जाएगा। सी ट्रायल्स इसके होंगे और ये क्या होगा हमारे लास्ट फ़ेज़ होगा सी ट्रायल्स का ठीक है। On Wednesday what is this warship and why is this project important for the country तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट होगा कंट्री के लिए और यहाँ पे जो वेपनरी अगर इसके बारे में थोड़ा सा प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताएँ तो इसकी जो हाइट है 59 मीटर्स की है 14 डेक्स है मतलब एयरक्राफ्ट कैरियर होता क्या है? कैरियर मतलब कि देखो जिसमें आप कुछ चीज़ें सामान ले जाते हो, ठीक है? तो इसी तरीके से ये इतने बड़े कैरियर होते हैं कि जिसमें हमारे हेलीकॉप्टर्स हमारे जो आ, बाकी के सारी चीज़ें मतलब और हेलीकॉप्टर्स के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, ठीक है? जेट्स रहते हैं, फाइटर जेट्स रहते हैं, है ना? तो उन सबको कैरी करने वाला एयरक्राफ्ट उसको बोलते हैं। So weaponry thirty four fixed wing and rotary aircraft MiG twenty nine के फाइटर एयरक्राफ्ट ठीक है? Kamov thirty one air early warning aero air helicopters ये सब है। और यहाँ पे ये है कि ये देखो करंटली मतलब इसका कोड नेम क्या किया गया है ना? कोड नेम ये है कि an aircraft carrier is one of the most potent marine asset for nation ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक जो मैरीन एसेट होती है स्टेट के लिए या फिर कंट्री के लिए वो होती है। और इसके अलावा ये डिज़ाइन किया गया है Indian Navy Directorate of Naval Design के द्वारा D N D and it's being built in Cochin Shipyard Limited. Cochin Shipyard Limited के द्वारा ये बिल्ड हुआ है, public sector shipyard under the Ministry of Shipping. देखिए अब ये बोल रहे हैं कि ये मैटर जो है मेड इन इंडिया वॉरशिप, ये व्हाट डज इट मैटर है ना कि ये मेड इन इंडिया वॉरशिप है। तो अगर यहाँ पे बात करें तो अभी तक केवल पाँच या फिर छः नेशन है जिनके कैपेबिलिटी है मैन्युफैक्चरिंग की, ठीक है, एयरक्राफ्ट कैरियर की मैन्युफैक्चरिंग की। अब इंडिया ने इस जो एलाइट क्लब है उसको ज्वाइन कर लिया है, तो बहुत बड़ा अचीवमेंट ये इंडिया के लिए है। What is considered to be one of the most advanced and complex battleship in the world. India के पास देखो अभी जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स है ना वो या तो फिर रशिया की साइड से हैं, रशिया मेड है, या फिर ब्रिटिश मेड है। जो अभी हमारे पास I N S Vikramaditya है, नेवी का ओनली एयरक्राफ्ट अभी हमारे पास है। 2013 में कमीशन किया गया था और सोवियत रशियन जो एडमिरल गोर्साकोव थे, ठीक है, तो उन्होंने स्टार्ट किया था। अभी जो कंट्री के टू अर्लियर एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं I N S Vikrant and I N S Viraat were originally the British built H M S, ठीक है, इन्होंने ये बिल्ड किए थे ओरिजिनली 1961 1987 में ये कमीशन हुए थे इंडियन नेवी में। तो अगर हम बात करें तो सेवेंटी सिक्स परसेंट जो इसका मटेरियल है, है ना, और जो इक्विपमेंट है ऑन बोर्ड IAC-1, ये इंडिजिनस है, मतलब भारत के ही द्वारा बिल्ड है। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट अचीवमेंट है कि हमने खुद से सेवेंटी सिक्स परसेंट पूरा इसके मैन्युफैक्चरिंग में अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। और इसके अलावा नेवी ने ये भी बोला है कि पचास जो इंडियन मैन्युफैक्चर है, फिफ्टी मैन्युफैक्चर इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व थे इस प्रोजेक्ट में। टू थाउजेंड जो इंडियन थे वो रिसीव कर रहे थे direct employment on board every day, है ना। ओवर फोर्टी थाउजेंड जो दूसरे एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयड थे इनडायरेक्टली। और बाकी ये सारी चीज़ें। Why will this ship be named I N S Vikrant? क्योंकि I N S Vikrant एक majestic class nineteen thousand five hundred ton warship थी, was name of India's much loved first aircraft carrier. और 1971 का जो वॉर हुआ था पाकिस्तान के साथ, उसमें उसने स्टेलर रोल एक प्ले किया था। और Vikrant was deployed in the Bay of Bengal and its two air squadrons of Sea Hawk fighter jets, ठीक है। इसके अलावा देखो अभी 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 क्या बोला जा रहा है, what weapons equipment will be the new Vikrant have. तो अभी नेवी इसके बारे में कुछ भी जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है वो रिवील नहीं करती है कि, कि, कि किस तरीके से इसके इक्विपमेंट्स है, वेपन्स है इसमें, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये है कि I N S Vikrant जो है ये इंडिया के जो एग्जिस्टिंग कैरियर्स है I N S Vikramaditya जो forty four thousand five hundred ton vessels है, can carry up to thirty four aircraft including both fighter jets and helicopter. तो उसी के सिमिलर ये होगा थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। और इसके अलावा जो हमारे जो नेवी है वो बार बार सीख कर रही है 2015 से गवर्नमेंट को कि आप इस तरीके के जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उनके लिए आप अप्रूवल दो, विच मतलब अगर एक बार अप्रूव हो जाते हैं तो इंडिया काफ़ी ज़्यादा सेकंड इंडिजिनस एयरक्राफ्ट भी कैरियर जो है बना लेगा। अब इस सेकंड एयरक्राफ्ट इसका क्या नाम होगा, I N S विशाल, ठीक है। तो ये भी बोला जा रहा है। और इसके लिए गवर्नमेंट को मतलब चेंज इन माइंडसेट चाहिए। चेंज इन माइंडसेट मतलब बार बार आ, हमारी जो नेवी है वो बोलती है कि ये एक क्या है, ऑपरेशनल नेसेसिटी है, इंडिया को ज़रूरत है, है ना इसकी, तो आप बनाएं इसे। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो हमारे जो chief of defence staff general Bipin Rawat हैं, तो वो इसका अभी अपोज कर रहे हैं कि मतलब इस तरीके से हम इन्वेस्ट नहीं करेंगे एयरक्राफ्ट कैरियर्स पे। And instead suggested that the Lakshadweep, Andaman and Nicobar could be develop as unsinkable naval asset. तो यही बोल रहे हैं कि हमको अभी जैसे यूएस की नेवी है, उनके पास 11 एयरक्राफ्ट कैरियर्स है, चाइना भी बहुत ज़्यादा आगे एग्रेसिवली वर्क कर रहा है, अपने जो एयरक्राफ्ट कैरियर प्रोग्राम है उसको बार बार बढ़ा रहा है, एक्सपेंड कर रहा है। It has two now and the third is the making and another two are likely to be commission within a decade. तो नेवी के ऑफिशियल जो है रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो उनकी रिक्वेस्ट को मतलब सुना जाना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे यही है। Then countries ease travel curbs, how it will help Indian travellers. तो इसी से ज़्यादा कुछ खास नहीं है। K M Birla steps down as a non executive chairman of V I Compania to replace him, ठीक है। तो अभी आपको पता था कि जो हमने कल ही पढ़ा था कि इन्होंने एक लेटर सबमिट किया था गवर्नमेंट को कि हमको मतलब क्या कर रहे हैं, हम पूरा हैंड ओवर करना चाहते हैं ना। तो अभी जो board of director of Vi है that is merely former known as Vodafone Idea, ठीक है, has accepted the request of Kumar Mangalam Birla to step down as non executive director and non executive chairman of the board, ठीक है। वेंसडे से ये इन्होंने स्टेप डाउन कर लिया है। और एयरटेल के सीईओ क्या कह रहे हैं, नीड थ्री प्राइवेट प्लेयर्स, है ना, सो क्यूट। भारती एयरटेल एमडी कौन है, CEO Gopal Vittal. He is saying that telecom sector needs the government helps and effort should be made to ensure that three private sector play, players remain in the market. अब मतलब सही है ना, अगर गवर्नमेंट ही यहाँ पे स्टेक खरीद लेगी, अगर इनका गवर्नमेंट सही सब कुछ सही कर देगी, तो यहाँ पे जो चाइनीज़ इन्वेस्टर मुंह खोल के हाथ फैला के बैठे हैं यहाँ पे कि कब वो इन्वेस्टमेंट करें, तो चाइनीज़ कंपनियाँ इन्वेस्टमेंट करने के बजाय हमारी गवर्नमेंट पहले ही खुद ही स्टेप ले ले, तो that is, that will be beneficial for us as well, है ना। बाकी अभी जो इन पे ए जी आर है, जो एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू के बारे में मैंने बताया था, जो किसको देना पड़ता है, अ, सरकार को देना पड़ता है, यानी कि टेलीकॉम डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम को ओन करता है, ठीक है। तो वो सिक्सटी थाउजेंड करोड़ ये सब नहीं पे कर पाया है वी आई, तो अभी काफ़ी ज़्यादा डेट ट्रैप में ये फंस चुका है, ठीक है। बाकी आपको मैंने वो बताना था, अ, दो जो फ्रॉग हैं, फ्रॉग फ्रॉग फ्रॉग, हाँ, तो उनके बारे में देख लेते हैं एक बार। मिनरवाया पिंटाली और एक और है, ठीक है, उसके बारे में देख लेते हैं। तो ये new discovered species endemic to the southern Western Ghats, शायद मैंने ये ऑलरेडी पढ़ा चुका है ना। तो ये क्या था, species named after professor Deepak Pental is appreciation of his tremendous support and encouragement for setting up systematics lab at University of Delhi, ठीक है। तो ये है पिंटाली, उनके नाम पे पड़ा है। एक ये है Anamalai flying frog, scientific name इसका ये है, देख लो। अदर Rhacophorus pseudomalabaricus false Malabar gliding frog and false Malabar tree frog critically endangered frog species है वेस्टर्न घाट के पार्ट में पाई जाती है southern part of the Western Ghat. और यहाँ यहाँ पे मतलब लॉस ऑफ़ हैबिटेट की वजह से डिक्लाइन इनका तेज़ी से हो रहा है। Indira Gandhi National Park and Parambikulam Tiger Reserve जो है, यहाँ पे टू प्रोटेक्टेड एरियाज इसके लिए हैं। ये ऐसा दिखता है ना, बहुत आर्टिस्टिक टाइप की ये है इसकी body. The Indian Computer Emergency Response Team ये क्या कर रहे हैं? ऑब्जेक्टिव मतलब इनका है कुछ सिक्योरिंग एंड इंडियन मतलब जो इंडियन साइबर स्पेस है उसको सिक्योर करना। 2004 में इस्टेब्लिश हुए थे। Nodal agency which deals with cyber security threats like hacking and phishing ठीक है? तो इसमें सर्ट इन को जो था डेजिग्नेट किया गया था 2008 में to serve as the national agency to perform certain functions तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको प्लीज़ मतलब कोऑपरेट करें मेरे साथ। कभी टाइम पे नहीं बना पाती हूँ। I am really sorry so I try my best है ना। Thank you have a nice day.